kamar dard होना ये बहुत ही कॉमन किस्म की बीमारी है। हर एक को कभी ना कभी अपने ज़िंदगी में kamar dard या पीठ का दर्द जिसे लोग बोलते हैं वो होता है और ये वैसे आम तकलीफ़ है, लेकिन कभी-कभी ये जो kamar dard है वो उग्र स्वरूप धारण कर सकता है। और कौन सा kamar dard सीरियसली लेना चाहिए उसके कुछ नियम है और वो लोगों को मालूम होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं ये वीडियो आज बनाने जा रहा हूँ। तो ये ध्यान में रखिए कि जो kamar dard आपको तकलीफ देना शुरू करता है और जैसे दिन जाए वैसे बढ़ जाता है, विद टाइम वो इंक्रीज हो जाता है, बढ़ जाता है उसकी तीव्रता, और गोलियां या दवा ले ले या रेस्ट ले ले तो भी कम नहीं होता है, वो serious हो सकता है। जिस kamar dard के साथ बुखार आता है वो kamar dard serious हो सकता है। जो kamar dard किसी एक्सीडेंट के बाद या चोट लगने के बाद शुरू होके बढ़ता है वो serious हो सकता है। ऐसे जो लोग हैं जिनमें किसी भी किस्म का कैंसर होके गया है और उन लोगों में अगर कई महीनों या बरसों के बाद kamar dard या पीठ दर्द शुरू हो गया तो वो serious हो सकता है। जो kamar dard आपको नींद में से जगाता है उसकी तीव्रता की वजह से, वो serious हो सकता है। जो kamar dard सिर्फ कमर में सीमित न रह के पैर में फैलता है, जैसे साइटिका या न्यूरोजेनिक क्लॉडिकेशन हम बोलते हैं, दोनों पैर में वो दर्द फैलता है या उसके साथ झुंझुनाहट दोनों पैर में फैलती है, वो serious हो सकता है। तो ये जो सब kamar dard है ये serious होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। इसी के साथ जिस kamar dard के साथ साथ पेशाब का भी प्रॉब्लम शुरू होता है, पेशाब करने में तकलीफ होता है, वो kamar dard भी serious हो सकता है, वो भी ध्यान रखना चाहिए। और ऐसे kamar dard होने पे उसका इन्वेस्टिगेशन होना बहुत ज़रूरी है। हमारे ब्रेन एंड spine clinic में जब ऐसे पेशेंट आते हैं तो हम उनकी जांच एक्सरे या सीटी स्कैन या एमआरआई के साथ, जैसे हर एक पेशेंट को उनका हिस्ट्री लेने के बाद और एग्जामिनेशन करने के बाद हमें उचित लगे हम उसकी जांच करते हैं। और अगर ये विद इन टाइम डायग्नोज हुआ, ये समय में डायग्नोज हो गया, तो इसका जो तीव्र परिणाम होने की संभावना है उसे हम टाल सकते हैं। Thank you very much. और मैंने जो रेड फ्लैग्स kamar dard के बारे में आपको बोले हैं, प्लीज़ याद रखिए और ये जानकारी सभी लोगों को दे दीजिए।